Welcome in learninsggvsti learninsggvsti के इस अनोखी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे MS DOS के द्वारा फाइल और फोल्डर कैसे क्रिएट करते हैं। ये MS DOS का ट्यूटोरियल नंबर फाइव है। इससे पहले हमने फोर ट्यूटोरियल में सीखा था कि फाइल और फोल्डर कैसे बनाते हैं, लेकिन इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम सीखेंगे कि अपने फाइल और फोल्डर को MS DOS के कमांड के थ्रू डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं। सबसे पहले अपने कंप्यूटर में MS DOS को ओपन कर लेते हैं। उसके लिए देखिए यहाँ पे गया मैं स्टार्ट पे, उसके बाद यहाँ पे देखिए कमांड प्रॉम्प्ट आ रहा है। यहाँ पे नहीं हो तो ऑल प्रोग्राम्स पे जाके भी खोल सकते हैं आप, ठीक है। यहाँ पे जब आप जाएंगे तो देखिए यहाँ एसेसरीज पे क्लिक कीजिए, उसके बाद यहाँ पे कमांड प्रॉम्प्ट खोल लीजिए। इसको यहाँ पे हम शिफ्ट कर लेते हैं थोड़ा साइड में, यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। और उसके बाद हम खोल लेते हैं अपने कंप्यूटर को। तो देखिए यहाँ पे कंप्यूटर का आइकन बन रहा है, यहाँ पे क्लिक करके इसको खोल सकते हैं, या आप स्टार्ट बटन पे क्लिक कीजिए यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे चले जाइए कंप्यूटर पे, ठीक। उसके बाद इसको भी हम थोड़ा सा यहाँ पे सेट कर लेते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे तीन ड्राइव बने हुए हैं, सी है, डी है और ई है। तो हम जो भी काम करेंगे वो डी में करेंगे। तो देखिए यहाँ पे डी ड्राइव है, ठीक। उसके बाद देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो हम अभी डायरेक्टरी देखें तो सी में है डायरेक्टरी हमारा, तो इसको हम डी में लाते हैं। तो इसके लिए हमने कमांड सीखा था पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में, अगर याद हो आपको तो। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि कैसे इसमें ला सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे लिखता हूँ मैं डी और सेमी कॉलन, ये सिर्फ कॉलन है, डी और कॉलन लगा के और एंटर कर दीजिए। तो देखिए ये जो है हम अब डी में आ चुके हैं, डी इसमें आ गए हम, ठीक है। और इसमें जो भी फाइल और फोल्डर क्रिएट करेंगे वो इसके अंदर होगा। तो चलिए इसको ओपन कर लेते हैं डी को, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे जो भी फाइल और फोल्डर बनाएंगे वो यहाँ पे होगा। लेकिन देखिए यहाँ पे जो है एच जी जी के नाम से एक नोटपैड का फाइल बन रहा है, और यहाँ पे देखेंगे एक माई फोल्डर जो कि हमने पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में बनाया था। तो इसको आप डिलीट करना है, बना तो लिया था हमने, लेकिन आप इस वीडियो ट्यूटोरियल में सीखना है कि इसे डिलीट कैसे कर सकते हैं MS DOS command के थ्रू। तो देखिए डिलीट कैसे करेंगे। सबसे पहले इस फाइल को डिलीट करते हैं। फाइल को डिलीट करने के लिए लिखते हैं D E L, D E L, उसके बाद स्पेस, स्पेस देने के बाद यहाँ पे टाइप करना है आपको फाइल का नाम। तो फाइल का नाम देख लीजिए क्या है, फ़ाइल का नाम है यहाँ पे S G G V S T I dot T X T, यह हमने नाम दे दिया फाइल का। उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए तो देखिए यहाँ पे जो फाइल था वो डिलीट हो गया। उसी तरह यहाँ पे ये फोल्डर डिलीट करना है तो फोल्डर को डिलीट करने का जो कमांड होता है वो डेल नहीं होता है, डिलीट नहीं होता है। यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा आर डी। फोल्डर को डिलीट करने के लिए कमांड लिखते हैं R D, R D space, उसके बाद फोल्डर का नाम। फोल्डर का नाम है माई फोल्डर, तो माई फोल्डर मैं लिख देता हूँ माई फोल्डर। उसके बाद एंटर कीजिए तो देखिए माई फोल्डर नाम का जो फोल्डर यहाँ पे था वो डिलीट हो गया। तो इस तरह से क्या है आप डिलीट कर सकते हैं। अब देखिए अभी जो हमने फाइल डिलीट किया और फोल्डर डिलीट किया तो ये तो सिर्फ एक आइटम था, यानी फोल्डर जो था वो खाली था, उसके अंदर कोई फाइल नहीं था। लेकिन आप देखिए यहाँ पे एक फोल्डर बनाते हैं हम। फोल्डर बनाने के लिए यहाँ पे हम लिखेंगे कमांड एमडी स्पेस और फोल्डर का नाम। फोल्डर का नाम रखते हैं माई फोल्डर। फोल्डर का नाम मैंने दे दिया माई फोल्डर। उसके बाद एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए यहाँ पे जो है माई फोल्डर के नाम से फोल्डर बन गया। अब इस फोल्डर के अंदर आते हैं। इस फोल्डर के अंदर हम इसलिए आएंगे क्योंकि इसके अंदर हम एक फाइल क्रिएट करेंगे डॉट टी एक्स टी के नाम से एक फाइल नोटपैड की या किसी भी चीज़ की फाइल क्रिएट करेंगे, बनाएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले इस फोल्डर के अंदर आना होगा। तो इसके अंदर डायरेक्टरी कैसे लेंगे वो देखिए यहाँ पे फोल्डर के अंदर डायरेक्टरी लेने का भी हमने पिछले वीडियो ट्यूटोरियल में सीखा था। उसके लिए यहाँ पे टाइप करेंगे सी डी और स्पेस और उसके बाद यहाँ पे टाइप कर देंगे फोल्डर का नाम। फोल्डर का नाम है my folder, my folder type कर दिया हमने। उसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस कीजिए तो देखिए हम जो है फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। अब फोल्डर के अंदर हम आ गए हैं तो यहाँ पे हम एक फाइल क्रिएट करेंगे जो कि डॉट टी एक्स टी के नाम से होगा। तो फाइल क्रिएट करने के लिए जो कमांड होता है वो होता है copy con, C O P Y, copy con, C O P Y, copy. उसके बाद स्पेस देना है और यहाँ पे लिखना है कॉन, सी ओ एन, कॉन। उसके बाद जो भी फाइल आप बना रहे हैं फाइल का नाम देना होगा। तो मैं दे देता हूँ जैसे यहाँ पे R K S dot T X T, ये मैंने फाइल बना दिया नोटपैड का। नोटपैड का होता है डॉट टी एक्स टी, ये एक्सटेंशन नेम होता है इसलिए यहाँ पे लगाना है। उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए और यहाँ पे कुछ लिख देते हैं, ऐसे ही डेमो टेक्स्ट लिख देते हैं। फाइल के अंदर कुछ भी ओपन करेंगे तो ये डेमो टेक्स्ट वहाँ पे शो करेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करके यहाँ पे कंट्रोल जेड दबाना और उसके बाद एंटर प्रेस कर देना है। तो देखिए यहाँ पे लिख के आ गया वन फाइल कॉपी, यानी जो फाइल हम बना रहे थे एक वो बन के तैयार हो गया है। तो चलिए देखते हैं, ये हमारा फोल्डर है माई फोल्डर के नाम से, इसको मैंने ओपन किया तो देखिए यहाँ पे जो फोल्डर है वो बना हुआ है, यानी फाइल जो है बनी हुई है।
अब ये जो फाइल है ये इस फोल्डर के अंदर है, माई फोल्डर के अंदर, तो इस फाइल को डिलीट करना होगा तो पहले यहाँ पे आना होगा हमें, तभी हम डिलीट कर पाएंगे। लेकिन देखिए यहाँ पे जो ये फाइल बन रहा है इसी के अंदर यहाँ पे, यानी इस वाले फोल्डर में, माई फोल्डर में एक और फोल्डर बना देते हैं। तो उस फोल्डर का नाम दे देते हैं यहाँ पे। फोल्डर बनाने के लिए फिर से कमांड टाइप करेंगे एम डी स्पेस और उसके बाद फिर से यहाँ पर टाइप कर देते हैं हम, हम टाइप करते हैं आर के एस और उसके बाद एंटर कर देते हैं। तो देखिए एक फोल्डर भी बन के आ गया आर के एस के नाम से, ठीक। अब देखिए यहाँ पे फोल्डर भी बन गया है और फाइल भी बनी हुई है, दोनों चीज़ इसके अंदर बने हुए हैं। अब हमें डिलीट करना है जैसे कि फोल्डर। देखिए बैक आते हैं हम यहाँ पे। अब हम जैसे इस फोल्डर को डिलीट करते हैं, माई फोल्डर को, देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा डी ड्राइव में, क्योंकि ये फोल्डर जो है वो डी ड्राइव में है, किसी फोल्डर के अंदर नहीं है, डी ड्राइव में देख सकते हैं यहाँ पे डी ड्राइव में है। तो उसके लिए डी ड्राइव में फिर से आना पड़ेगा। तो डायरेक्टरी चेंज करने के लिए फिर से लिखेंगे हम सी डी और स्पेस देंगे और दो डॉट लगा के एंटर कर देंगे। तो देखिए हम डी ड्राइव में आ गए। अब यहाँ पे फोल्डर डिलीट करने के लिए जैसे हम पहले लिखते थे आर डी और उसके बाद फोल्डर का नाम, तो फोल्डर का नाम क्या है, माई फोल्डर, और उसके बाद एंटर करते थे। लेकिन इस बार जब हम एंटर करेंगे तो ये फोल्डर जो वो डिलीट नहीं होगा। देखिए ये जो कह रहा है the directory is not empty, यानी कि ये फोल्डर खाली नहीं है इसलिए डिलीट नहीं कर पाएगा ये इसको, क्योंकि इसके अंदर हमने क्या किया है, इसके अंदर हमने एक फाइल बना दिया और एक फोल्डर और इसके अंदर हमने बना रखा है, तो इसलिए ये डिलीट नहीं होगा। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए इसके लिए सबसे पहले तो आपको ये जो फाइल है उसे डिलीट करना पड़ेगा और उसके बाद ये फोल्डर भी डिलीट करना पड़ेगा। तो देखिए उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इस फोल्डर के अंदर जाना पड़ेगा। तो इस फोल्डर के अंदर कैसे जाएंगे आप, उसके लिए देखिए यहाँ पे टाइप करेंगे आप सी डी स्पेस फोल्डर का नाम माई फोल्डर, टाइप किया मैंने माई फोल्डर, उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए। तो देखिए इस फोल्डर के अंदर आ गए। अब इस फोल्डर के अंदर आने के बाद क्या करना है, यहाँ पे डिलीट करना है। डिलीट करने के लिए यहाँ पे लिखेंगे हम डी ई एल, क्योंकि हम जो इस फोल्डर के अंदर डिलीट करने वाले हैं वो हम पहले करेंगे, ये जो फाइल है इसको डिलीट कर रहे हैं। आप चाहे तो फोल्डर कर सकते हैं या इसको कर सकते हैं। तो डी ई एल लिखा, उसके बाद यहाँ पे डी ई एल लिखने के बाद देखिए यहाँ पे लिखना है स्पेस दे के फोल्डर का नाम, यानी फाइल हम डिलीट कर रहे हैं तो फाइल का नाम लिख देते हैं आर के एस और उसके बाद एंटर कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे ये जो है फाइल नोटपैड की, इसे डिलीट हो जाना चाहिए, लेकिन ये जो है यहाँ पे डिलीट नहीं हो रहा है। हो क्यों नहीं रहा है, देखिए यहाँ पे हमने सिर्फ टाइप किया है D E L R K S, यानी कि इसका एक्सटेंशन नेम भी देना चाहिए था जो कि हमने नहीं लगाया। तो इसलिए मैंने आपको ध्यान में रखते हुए तैयार किया है कि यहाँ पे एक्सटेंशन नेम भी आपको देना पड़ेगा, तभी डिलीट होगी कोई भी फाइल। तो उसके लिए मैं टाइप करता हूँ डी ई एल और उसके बाद आर के एस उसके बाद डॉट टी एक्स टी, क्योंकि इसको बताना पड़ेगा कि क्या चीज़ हम डिलीट कर रहे हैं। उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए तो देखिए ये जो है डिलीट हो गया। उसके बाद ये फोल्डर डिलीट करना है तो इसके लिए भी डिलीट कर सकते हैं आप। इसके लिए टाइप करना होगा, या तो इसको आप बैक जाके भी कर सकते हैं या यहीं से भी आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं कमांड दूंगा सी डी, क्योंकि मैं डायरेक्टरी चेंज कर रहा हूँ। मैं जो आ रहा हूँ डी डायरेक्टरी में आ रहा हूँ, फोल्डर से निकल रहा हूँ। फोल्डर को मैं बाद में डिलीट करूँगा, अभी मैं फ़िलहाल बाहर आना चाहता हूँ। तो मैं आ गया डी में, उसके बाद यहाँ पे आ गया मैं, देखिए यहाँ पे डी में आ गए हैं। तो माई फोल्डर जो है इसको मैं डायरेक्ट डिलीट मार के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे लिखेंगे कमांड आर डी, क्योंकि फोल्डर को डिलीट करने का कमांड जो होता है वो आर डी होता है। तो आर डी लिखा हमने और उसके बाद फोल्डर का नाम देंगे। फोल्डर का नाम जो है वो है माई फोल्डर। तो यहाँ पे टाइप करता हूँ माई फोल्डर, उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए। तो देखिए क्या कह रहा है, the directory is not empty. क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसके अंदर भी एक फोल्डर अभी और है यहाँ पे, तो इसको भी डिलीट करना पड़ेगा, तभी आप जो है इसको डिलीट कर पाएंगे। तो इस तरह से जब भी आपको कोई भी चीज़ डिलीट करना हो तो उसके अंदर जो आइटम है पहले उसको डिलीट करना होगा, तभी आप डिलीट कर पाएंगे। ऐसा नहीं कि पहले इसके अंदर बहुत सारे फाइल या फोल्डर है और आपने यहाँ पे आके इसको डिलीट करना चाहा तो वो नहीं हो पाएगा। तो देखिए इसके अंदर फिर से जाते हैं, तो उसके लिए हम लिखेंगे सी डी स्पेस, किस फोल्डर के अंदर जाना है आपको उस फोल्डर का नाम, माई फोल्डर के अंदर जाना है तो मैंने टाइप किया माई फोल्डर। उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए। तो देखिए यहाँ पे माई फोल्डर के अंदर हम आ चुके हैं। अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको डिलीट करना है इस वाली फोल्डर को, आर के एस के नाम से जो फोल्डर बन रहा है इसको डिलीट करना है। तो इसको डिलीट करने के लिए क्या टाइप करेंगे, देखिए इसको डिलीट करने के लिए यहाँ पे हम टाइप करेंगे आर डी और स्पेस, उसके बाद नाम आर के एस, उसके बाद एंटर प्रेस कीजिए। देखिए यहाँ पे एंटर करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर इसके अंदर भी कोई फाइल होती, जैसे आर के एस ये फोल्डर इस, ये खाली है फिलहाल, लेकिन अगर इसके अंदर भी कोई फाइल या फोल्डर होती तो पहले इसके अंदर भी जाके उसे डिलीट करना पड़ता, उसके बाद फिर बैक आके इसको डिलीट करते। तो देखिए यहाँ पे कर दिया, उसके बाद एंटर प्रेस करते हैं तो ये जो फोल्डर है वो देखिए डिलीट हो गया। तो इस तरह से आप जो है डिलीट कर सकते हैं। अब जो ये MS DOS है इसे क्लोज करते हैं, यहाँ पे टाइप करते हैं command exit E X I T और एंटर प्रेस करते हैं। एग्जिट क्लोज हो गया, इसे भी क्लोज करते हैं। तो MS DOS के इस वीडियो ट्यूटोरियल में आपने सीखा कि किसी भी फाइल को कैसे डिलीट कर सकते हैं और फाइल कैसे क्रिएट करते हैं।
और भी वीडियो ट्यूटोरियल देखने के लिए और सीखने के लिए Learninsggvsti का ये यूट्यूब चैनल है, यहाँ पे क्लिक करके इस रेड कलर के बटन पे क्लिक करके इसको यहाँ से सब्सक्राइब कर लीजिए। या अगर आप इसके किसी वीडियो को प्ले करके देख रहे हैं तो देखिए वीडियो के नीचे ये रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, यहाँ पे क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पे क्लिक करके वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि Learninsggvsti का वीडियो ट्यूटोरियल आपको कैसा लग रहा है। और अगर आप किसी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, उसके ऊपर भी मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब भी कोई नया वीडियो इस पे अपलोड किया जाएगा या डाला जाएगा तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मेल द्वारा प्राप्त हो जाएगी। देखते रहिए Learninsggvsti और सीखते रहिए। धन्यवाद, थैंक यू।